नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2DAnimation और 2DAnimation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। तो मैंने टूल्स के बारे में बता रहे थे, तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा जो बचे हुए टूल्स के बारे में। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों टॉपिक शुरू करने से पहले मैं एक चैनल दिखा रहा हूँ जिसका नाम है हिन्दी Kahaniyan। इस पे मैं दोस्तों कार्टून बना के लगाता हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं कुछ कार्टून बना के लगाया हूँ। अगर मैं वीडियो पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे। और अभी मैं दो दिन पहले भी लगाया था, मेहनत का फल करके एक कहानी लगाया था। अगर आपने इस चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या ऊपर आई बटन आ रहा है वहाँ पे भी क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों टॉपिक पे वापस आते हैं। तो दोस्तों मैंने पीछे के वीडियो में आपको कुछ टूल्स के बारे में बताए थे यहाँ पे, और आज के इस वीडियो में आपको दिखाता हूँ आगे का Tool. तो आगे का Tool है दोस्तों, सबसे पहला Tool है टेक्स्ट Tool. तो दोस्तों टेक्स्ट Tool का यूज किया जाता है किसी चीज़ को लिखने के लिए। अगर मान लो इस पर क्लिक करते हैं तो इसका जो प्रॉपर्टी बार है यहाँ पे खुल के आ जाता है, और इसको हम नॉर्मली ड्रैग करते हैं कुछ इस टाइप से, और यहाँ पे आप लिख सकते हैं। मैंने ShanviPatel लिखा। अब इसके प्रॉपर्टी यहाँ पे आपको दिख जाता है, आप इसको सेलेक्ट करके आप यहाँ से फ़ॉन्ट जो है चेंज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं ये चेंज हो गया। उसके बाद आप यहाँ से इसकी कलर को भी चेंज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं चेंज हो गया कलर। इसको इटैलिक बोल्ड कितना बड़ा करना है तो आप यहाँ से जो है इसकी साइज को बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। आप बहुत सारा फ़ॉन्ट जो आप इंस्टॉल करेंगे उसका फ़ॉन्ट मिल जाएगा, यहाँ से बोल्ड इटैलिक भी कर सकते हैं। तो इस टाइप से जो है दोस्तों टेक्स्ट Tool का यूज किया जाता है, और इसको एनिमेशन के तौर पे भी अगर यूज करना चाहते हैं तो आप यूज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आगे का दोस्तों यहाँ पे Tool दो दिया हुआ है, पेंट बकेट Tool और इंक बॉटल Tool. तो दोस्तों इस दोनों जो Tool का काम होता है बेसिकली किसी चीज़ को फिल करना। अब पेंट बकेट Tool का काम होता है फिल करना, जो फिल होता है उसको करना, और इंक बॉटल Tool का काम होता है इसके जो आउटलाइन है उसको फिल करना। तो देखिए हैं कैसे यूज किया जाता है। मान लीजिए हमारे पास दो बॉक्स है, कुछ इस टाइप से बॉक्स है, और एक में हमारे पास क्या है, आउटलाइन नहीं है। ठीक है, दो बॉक्स हमने लिए। अब हम क्या करते हैं, इसका कलर कुछ और कर देते हैं। मान लीजिए ये कर दिए। अब मैं क्या चाहता हूँ कि इसका जो कलर है सेम कलर इस पे भी अप्लाई हो जाए। तो यहाँ पे नीचे, इसके नीचे जस्ट आई ड्रॉपर Tool है, इसको क्लिक करते हैं, इस पर क्लिक करते हैं। जो ही इस पर आई ड्रॉपर से क्लिक करेंगे, आपका जो पॉइंटर है ना वो पेंट यहाँ से देखिए सेलेक्ट कर लिया पेंट बकेट Tool को। अब इस पर क्लिक कर सकते हैं तो ये सेम कलर हो गया। अब हम चाहते हैं इसके जो आउटलाइन है ये भी सेम हो जाए, तो हम फिर से इस पर जाते हैं।
यहाँ पे और इंक बॉटल Tool को लेते हैं और इस पे क्लिक करके इस पे क्लिक कर देते हैं। आप देख सकते हैं इसका कलर जो आउटलाइन है वो भी सेम हो गया। तो इस टाइप से दोस्तों जो है यहाँ से जो दोस्तों पेंट बकेट Tool और इंक बोतल Tool का यूज कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और आगे दोस्तों आई ड्रॉपर Tool है। आई ड्रॉपर Tool का काम होता है किसी चीज़ को पिक करना। तो ये अभी मैं जस्ट मैंने करके भी दिखाया था। और जो आगे का Tool है यहाँ पे एसेट रैप Tool है, इसको क्लिक करते हैं और इस पे क्लिक करते हैं तो ये क्या है, आप इसको आप देख सकते हैं एक रैप के तौर पे यूज कर देता है और इसको आप एनिमेशन के तौर पे भी यूज कर सकते हैं। जहाँ से भी आप एसेट जितना भी बनाना चाहते हैं यहाँ से बना सकते हैं और इसको एनिमेशन के तौर पे भी यूज कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पे हम एक क्लिक कर देते हैं तो हम इसको भी देखेंगे जब एनिमेशन करेंगे कोई चीज़ को। आप देख सकते हैं, आप यहाँ से भी क्लिक कर सकते हैं। आपके पास एक इमेज कोई कैरेक्टर है उसको आप एनिमेशन करना चाहते हैं तो आप इसकी मदद से एनिमेशन उसको करा सकते हैं, इसके पॉइंटर बना के एनिमेशन करा सकते हैं। आगे का Tool है दोस्तों, आप देख सकते हैं हैंड Tool है। हैंड Tool का दोस्तों काम बेसिकली क्या होता है कि आपको इसको कुछ इस टाइप से मूव करना हो आपके स्क्रीन को तो आप हैंड Tool से कर सकते हैं। अगर मान लो आपका जो है कुछ इस टाइप चला गया तो आप हैंड Tool की मदद से आप इसको यहाँ पे ला सकते हैं। चलिए अब इसको मैं डिलीट करता हूँ यहाँ से और आगे का Tool देखते हैं। आगे का Tool दोस्तों है जूम Tool. जूम Tool की मदद से आप किसी चीज़ को जूम ऑन जूम आउट कर सकते हैं। और यहाँ से आप प्लस माइनस भी दबाते हैं, कंट्रोल प्लस करते हैं तो माइनस होगा, कंट्रोल प्लस करते हैं तो जूम होगा। और यहाँ से भी आप इसको जो है जूम आउट जूम इन कर सकते हैं। और ये जो Tool है ये दोस्तों कंट्रोल और स्पेस बार क्लिक करते हैं तो ये ऑटोमेटिक जो है जूम बटन आ जाता है और स्पेस बार प्रेस करते हैं तो थंबनेल आपका आ जाता है। तो चलिए आगे का Tool देखते हैं। यहाँ पे अगर दोस्तों तीन डॉट दिया हुआ है, इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे कुछ जो है Tool यहाँ पे शो होता है, जिसमें कि आप यहाँ पे देख सकते हैं पेंट ब्रश Tool है, यहाँ पे पेंसिल Tool है। इसको सिंपली आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, यहाँ पे कहाँ पे रखना चाहते हैं। पेंसिल Tool मान लो जो हम यहाँ पे रख देते हैं, इसको मैं यहाँ पे रख देता हूँ। ये कैमरा Tool है, कैमरा Tool ऑलरेडी यहाँ पे दिया हुआ है। ये बोन Tool है, बोन Tool को मैं यहाँ पे रख देता हूँ और इस Tool को भी मैं यहाँ पे रख देता हूँ। तो ये हमारा जो है सारा Tool यहाँ पे आ गया है। इस Tool को हम देखते हैं कैसे कर, एक यहाँ पे थ्री डी Tool है, थ्री डी Tool को भी हमें यहाँ पे रख लेता हूँ। तो ये हमारा बहुत सारा Tool यहाँ पे और भी ऐड हो गया है, उसको हम देखते हैं कैसे यूज किया जाता है। सबसे पहले जो यहाँ पे पेंट ब्रश Tool और एक है classic brush tool. Paint brush tool का भी जिस टाइप से काम होता है उसी टाइप से इसका भी यूज किया जाता है, पेंट ब्रश Tool का भी। यहाँ पे देखिए इसका जो है ऑप्शन सारा आ जाता है। यहाँ पे जो आपको लाइन कैसा चाहिए, थिकनेस क्या चाहिए, ये आपको यहाँ पे शो हो जाता है।
तो ये था ब्रश Tool. और पेंसिल Tool का काम भी सेम होता है, किसी चीज़ को ड्रॉ करना सेम तरीके का काम करता है, आप देख सकते हैं। पेंसिल Tool आप समझ सकते हैं, पेंसिल जो है स्केच करने में इसका भी प्रॉपर्टी सेम होता है। यहाँ से आप यहाँ से जो है जो भी लाइन ड्रॉ करना चाहते हैं तो उस टाइप से लाइन आपको यहाँ पे मिल जाता है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, आगे का Tool है दोस्तों, यहाँ पे अगर हम जाते हैं बोन Tool है यहाँ पे, और यहाँ पे है बोन Tool. इस दोनों Tool का काम हम आगे के वीडियो में आपको दिखाऊंगा। जब हम कोई कैरेक्टर को हम एनिमेशन के तौर पे यूज करेंगे उस पे हम बोन लगा के आपको दिखाऊंगा कि कैसे हम जो है बोन लगाते हैं। और इस Tool का काम दोस्तों होता है कोई भी लाइन को आपको थिकनेस बढ़ाना है, जैसे मैं आपको यूज करके आपको दिखाता हूँ। मान लीजिए हम कोई भी लाइन ले लेते हैं, यहाँ से हम कोई लाइन ले लिए इस टाइप से। इसका लाइन का मैं ये जो है नॉर्मल कर देता हूँ, इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ और लाइन मैं सिंपल रखता हूँ। या पेन Tool ले लेता हूँ, पेन Tool की मदद से कुछ ड्रॉ कर देता हूँ यहाँ पे। ये मैंने ड्रॉ किया। अब हमको क्या करना है कि ये जो Tool होता है दोस्तों, इसको कहीं पे भी एक तरह से पंप का तरह काम होता है। अगर मान लो यहाँ पे हमको मोटा करना है, इसको आप ड्रैग करके यहाँ से मोटा कर सकते हैं, इसको यहाँ से पतला करना है कम कर सकते हैं। तो इस टाइप का लाइन कहीं पे आपको क्रिएट करना है तो आप यहाँ से दोस्तों दिया है विड्थ Tool, इसकी मदद से आप करा सकते हैं। अगर मान लो जी यहाँ पे कम करना है, देखिए कुछ इस टाइप के लाइन को ड्रॉ करने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो दोस्तों मैंने सभी टूल्स के बारे में आपको दिखा दिया हूँ। आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए thank you.